नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
जेपीएससी पेपर लीक की सीबीआई जांच हो बीजेपी। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष सह पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने जेपीएससी व जेएसएससी परीक्षा की सीबीआई जांच की मांग की है। मुख्य सचिव को इस संबंध में उन्होंने पत्र भेजा है। उन्होंने लिखा है कि 17 मार्च को जेपीएससी की प्रारंभिक परीक्षा का आयोजन हुआ था, जिसमें पेपर लीक की तमाम खबर सामने आई है। कुछ छात्रों ने उन्हें जो मेल भेजा है, जिसमें स्क्रीनशॉट भी संलिप्त है, उसमें पेपर बुकलेट संख्या और ओएमआर उत्तर पुस्तिका संख्या असमान पाई गई है। मुख्य सचिव को बाबूलाल मरांडी ने लिखा है कि 2025 पदों के लिए राज्य भर के 735 केंद्रों में जेएसएससी द्वारा आयोजित सामान्य स्नातक योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 में प्रश्न पत्र लीक का मामला सामने आया था, जिसके बाद जेएसएससी ने 28 जनवरी को सभी पाली की परीक्षा तथा 4 फरवरी को होने वाली परीक्षा को अपरिहार्य कारणों से रद्द किया था। बाबूलाल ने बताया है कि इस संदर्भ में भी उन्होंने 1 फरवरी को मुख्य सचिव को पत्र लिखकर सीबीआई जांच की मांग की थी। जेपीएससी में पेपर लीक सरकार के खिलाफ साजिश, झामुमो। सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि जेपीएससी प्रारंभिक परीक्षा पर किसी को परेशान होने की जरूरत नहीं है। इसके जरिए राज्य सरकार को बदनाम करने की साजिश हो रही है, इसका जल्द खुलासा होगा। उन्होंने कहा है कि भाजपा के षड्यंत्र के आगे पूर्व सीएम हेमंत सोरेन झुके नहीं। ईडी और जांच एजेंसियों का दुरुपयोग कर भाजपा ने विपक्षी नेताओं को अपने पाले में लाने का प्रयास किया। जो झुक गया वे भाजपा में शामिल हो गए, उनका हर दोष दूर हो गया। लेकिन हेमंत सोरेन ने साफ शब्दों में कह दिया है कि वह जल, जंगल, जमीन और जानवरों को उजाड़ने वाले लोगों के साथ समझौता नहीं करेंगे। सत्तारूढ़ झारखंड मुक्ति मोर्चा ने चुनाव आयोग पर भी निशाना साधा है। झामुमो महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने पार्टी कार्यालय में आयोजित पत्रकार वार्ता के दौरान सवाल उठाया है कि पहले जब मोर्चा का प्रतिनिधिमंडल गांडे विधानसभा सीट पर चुनाव को लेकर आयोग के पास गया था, तब चुनाव नहीं कराने को लेकर तर्क दिए जा रहे थे। झारखंड व पांच पड़ोसी राज्यों की सीमा पर चलेगा नक्सल अभियान। लोकसभा चुनाव को लेकर सोमवार को झारखंड के डीजीपी अजय कुमार सिंह की अध्यक्षता में छह राज्यों के अंतर्राज्यीय समन्वय समिति की बैठक हुई। इसमें झारखंड के पुलिस अधिकारियों के साथ बिहार, यूपी, बंगाल, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा के भी अफसर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से जुड़े। इस दौरान सीमावर्ती इलाकों में नक्सली संगठन की गतिविधियों पर लगाम लगाने को लेकर खास तौर पर चर्चा हुई। झारखंड के आईजी अभियान सह नोडल पदाधिकारी अमोल वी होमकर ने सीमावर्ती क्षेत्र में क्रियाशील इलाकों की गतिविधियों, अवैध हथियार, नशीले पदार्थ, अवैध शराब की तस्करी के खिलाफ प्रभावी कार्रवाई व ससमय सूचना के आदान प्रदान पर जोर दिया है।
झारखंड में 50 किलोमीटर की रफ्तार से चलेगी तूफानी हवाएँ। झारखंड में मौसम बदल गया है। रांची और देवघर में सोमवार को जोरदार बारिश देखी गई। रांची में दोपहर में तेज आंधी, गरज चमक के साथ झमाझम बारिश हुई। इस दौरान अंधेरा छा गया, वाहन लाइट जलाकर चलते देखे गए। कई क्षेत्रों में ओले पड़ने की भी खबर है। मौसम विभाग ने झारखंड में 21 मार्च तक गरज चमक और तेज हवाओं के साथ व्यापक रूप से हल्की से मध्य बारिश की चेतावनी जारी की है। कुछ स्थानों पर ओलावृष्टि की भी संभावना है। बता दें, मौसम विभाग की ओर से जारी ऑल इंडिया वेदर बुलेटिन में कहा गया है कि कई वेदर सिस्टम के एक साथ एक्टिव होने के कारण झारखंड में आंधी और बारिश का माहौल बन रहा है। मौजूदा वक्त में एक टर्फ रेखा विदर्भ से कर्नाटक होते हुए उत्तरी केरल तक फैली हुई है। एक अन्य टर्फ लाइन झारखंड से उत्तरी तटीय आंध्र प्रदेश तक देखी जा रही है। उड़ीसा तट के पास स्थित मध्य और उससे सटे उत्तर पश्चिमी बंगाल की खाड़ी पर एक एंटी साइक्लोनिक सर्कुलेशन भी मौजूद है। सरायकेला में सड़क हादसा, चार की मौत। बड़ी खबर सरायकेला की, जहां चांडिल थाना क्षेत्र के टाटा रांची एनएच तैंतीस पर तेज रफ्तार कार अनियंत्रित होकर सड़क किनारे खड़ी ट्रक में जोरदार टक्कर मार दी है। हादसे में कार में सवार चार युवकों की मौत हो गई। घटना के बाद चारों शव को कार से बाहर निकाला गया। बताया जा रहा है कि चांडिल थाना क्षेत्र के टाटा रांची एनएच तैंतीस पर कंदरबेड़ा पूर्णवास कॉलोनी के पास तेज गति से आ रही कार जमशेदपुर से कांदरबेड़ा चौक की ओर जा रही थी। इसी दौरान तेज रफ्तार कार अनियंत्रित हो गई और रोड किनारे खड़ी ट्रक को जोरदार टक्कर मार दी। दुर्घटना में चारों युवक कार के अंदर ही फंस गए और मौके पर ही चारों की मौत हो गई। जेपीएससी पेपर लीक हंगामा के मामले में 70 अभ्यर्थियों के खिलाफ एफआईआर। झारखंड के जामताड़ा में रविवार को जेपीएससी सिविल सर्विस परीक्षा के कथित रूप से पेपर लीक को लेकर हंगामा करने के मामले में 70 से ज्यादा छात्रों के खिलाफ दो एफआईआर दर्ज की गई है। एफआईआर में षड्यंत्र कर परीक्षा बाधित करने और सरकारी कार्य में बाधा पहुंचाने का आरोप लगाया गया है। दरअसल रविवार को झारखंड पब्लिक सर्विस कमीशन की ओर से सिविल सर्विस परीक्षा के लिए राज्य भर में आठ सौ चौंतीस केंद्रों पर प्रारंभिक परीक्षा ली जा रही थी। इसी दौरान पेपर लीक की शिकायतों को लेकर जामताड़ा, चतरा और धनबाद में हंगामा हुआ था। पहली एफआईआर जामताड़ा के कार्यपालक पदाधिकारी एजाज हुसैन अंसारी के लिखित आवेदन पर कराई गई है। वहीं मिहिजाम थाना कांड संख्या बीस चौबीस के तहत दर्ज एफआईआर में विनीत कुमार को नामजद और अज्ञात 50 लोगों को आरोपी बनाया गया है। जमशेदपुर में नौवीं ग्यारहवीं की कक्षा में 2000 छात्र फेल। पूर्वी सिंहभूम जिले के जमशेदपुर की पहचान वैसे तो टाटा स्टील व लोहे की नगरी के रूप में है, लेकिन इस शहर के विद्यार्थियों व एजुकेशन सिस्टम ने पूरे देश व दुनिया का ध्यान अपनी ओर खींच लिया है। बता दें, आईआईटी की प्रवेश परीक्षा में चाहे अभिनव कुमार के रूप में कंट्री टॉपर देकर हो या फिर council for the Indian education certificate examination board में औसतन हर साल कंट्री टॉपर देकर। यही कारण है कि लोग इस बात को मानते हैं कि जमशेदपुर की स्कूलिंग वर्ल्ड क्लास है, लेकिन पिछले कुछ वर्षों से शहर में एक अजीबोगरीब ट्रेंड सेंटर हो गया है। हर साल रिजल्ट के वक्त तथाकथित रूप से विरोध प्रदर्शन कर अखबारों में खबर बनाना और उपायुक्त को ज्ञापन के माध्यम से प्राइवेट स्कूल पर दबाव बनाकर पास होना, शिक्षाविद व स्कूल संचालक इसे खतरनाक करार दे रहे हैं। आने वाले दिनों में इसका व्यापक असर पड़ने की संभावना है। बता दें, प्राइवेट स्कूलों से मिली जानकारी के अनुसार इस बार भी 2000 से अधिक बच्चे नौवीं व ग्यारहवीं में फेल हो गए हैं। लोकसभा चुनाव से पहले झारखंड के गृह सचिव का तबादला। झारखंड के गृह सचिव को बदल दिया गया है। गृह सचिव अरवा राजकमल को चुनाव आयोग के आदेश के बाद इस पद से मुक्त कर दिया गया है। अरवा राजकमल के पास गृह सचिव का अतिरिक्त प्रभार था, उनको इस पद से हटा दिया गया। झारखंड समेत देश के छह राज्यों के गृह सचिव बदले गए हैं। इस संबंध में जब झारखंड के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार से पूछा गया तो उन्होंने कहा है कि इसमें क्या नया है, चुनाव आयोग के आदेश से अधिकारी को बदला गया है, यह प्रक्रिया का हिस्सा है। इस विषय पर वह कोई कमेंट नहीं करेंगे। चुनाव के दौरान कितना कैश ले जा सकते हैं जाने। लोकसभा चुनाव का घोषणा हो गई है। इसके साथ ही पूरे देश में आचार संहिता लागू हो चुकी है। अब राजनीतिक दलों पर निर्वाचन आयोग की पैनी नजर है। चुनाव के मौसम में पैसों के लेन देन का पूरा हिसाब राजनीतिक दलों को निर्वाचन आयोग को देना होता है। ऐसे में सवाल उठता है कि आदर्श आचार संहिता लागू होने के बाद कोई भी व्यक्ति अपने साथ अधिकतम कितने पैसे लेकर चल सकता है। बता दें, झारखंड के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने इसका जवाब दिया है। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी झारखंड के रवि कुमार ने बताया है कि आप अधिकतम पचास हजार रुपये से कम अपने साथ लेकर जा सकते हैं। इससे अधिक रकम भी आप अपने साथ ले जा सकते हैं, लेकिन अगर आपसे इसके बारे में जानकारी मांगी जाएगी तो आपको बताना होगा। बोकारो से पहले दिन 109 यात्रियों ने वंदे भारत से किया सफर। बोकारो से बनारस तक जाने वाले यात्रियों के लिए वंदे भारत एक्सप्रेस का इंतजार खत्म हो गया है। सोमवार से नियमित ट्रेन के रूप में बोकारो रेलवे स्टेशन से वंदे भारत एक्सप्रेस सुबह सात बजकर बारह मिनट पर वाराणसी के लिए रवाना हुई। यहां से 109 यात्री एग्जीक्यूटिव व चेयर कार में सवार हुए। ट्रेन में बैठे यात्रियों में उत्साह दिख रहा था। ट्रेन सुबह निर्धारित समय से पहले ही बोकारो जंक्शन पहुंची, जबकि यहां पहुंचने का समय सुबह सात बजकर दस मिनट है। उसके बाद ट्रेन सात बारह पर रवाना हुई। बताते चले कि यह ट्रेन गुरुवार को छोड़कर सप्ताह में छह दिन रांची से होकर बोकारो से वाराणसी तक आवाजाही करेगी।
एक हजार करोड़ के अवैध खनन मामले में साहेबगंज पहुँची सीबीआई। एक हजार करोड़ के अवैध खनन व मनी लॉन्ड्रिंग मामले में 108 दिन बाद एक बार फिर सीबीआई की टीम साहेबगंज पहुँची है। रविवार की शाम ही सीबीआई के अधिकारी साहेबगंज पहुँच गए थे। ईडी के गवाह रहे नींबू पहाड़ प्रधान विजय हंसदा के एससी एसटी केस में कुछ माह के भीतर पांचवी बार सीबीआई यहां पहुँची है। सोमवार की अहले सुबह सीबीआई की टीम ने डीएमओ कृष्णा किस्कू के साथ मंडरो अंचल के सिमरिया मौजा की ओर रुख की। वहां करीब दो घंटे तक टीम रुकी। इसके बाद सिमरिया मौजा स्थित एक पत्थर खदान की माप कराई गई। इसके लिए अमीन बुलाए गए थे। चतरा में प्रसव के बाद बिरहोर महिला की मौत। चतरा जिले के पत्थलगड़ा प्रखंड के शीतलपुर बिरहोर टोला की एक महिला की मौत रविवार की देर रात प्रसव के दौरान हो गई, जबकि नवजात को सदर अस्पताल चतरा में भर्ती कराया गया, जहां उसका इलाज चल रहा है। बता दें, महिला सुकर बिरहोर की 35 वर्षीय पत्नी बबीता देवी थी। घटना के बाद ग्रामीणों ने इसकी सूचना बाल कल्याण समिति के अध्यक्ष धनंजय तिवारी को दी है। धनंजय तिवारी नवजात को स्वास्थ्य कर्मियों के सहयोग से अस्पताल में भर्ती कराया। महिला की मौत के बाद भी कोई भी पदाधिकारी या स्वास्थ्य विभाग के लोग बिरहोर टोला नहीं पहुँचे। विधायक दशरथ गगराई बोले, भाषा संस्कृति परंपरा में ही हमारी पहचान। आदिवासी हो समाज महासभा के तत्वाधान में सोमवार को सरायकेला कुचाई के बिड़दिरी मैदान में बा जुमर सह जागरूकता कार्यक्रम का आयोजन किया गया। कार्यक्रम में पहुँचे स्थानीय विधायक दशरथ गगराई ने कहा है कि भाषा संस्कृति परंपरा में ही हमारी पहचान छिपी हुई है, इसी से हमारा अस्तित्व जुड़ा हुआ है। हम सबको मिलकर अपनी भाषा संस्कृति परंपरा को सशक्त बनाना है। विधायक दशरथ गगराई ने कहा है कि इसके लिए नई पीढ़ी को जागरूक होकर कार्य करने की जरूरत है। उन्होंने कहा कि भाषा संस्कृति के मामले में हमारे समाज की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि काफ़ी समृद्ध रही है। ऐसे में हम सभी का सामूहिक दायित्व बनता है कि हम अपनी भाषा संस्कृति और परंपरा को सशक्त बनाने के लिए कार्य करें। मुंबई से रांची लौटी कल्पना सोरेन। कांग्रेस के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा के समापन समारोह में भाग लेने मुंबई गई कल्पना मुर्मू सोरेन सोमवार को वापस लौट आई है। हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन ने कहा है कि हमारी लड़ाई बहुत लंबी है और हमें अभी बहुत ताकत की जरूरत है। हेमंत सोरेन भी हमारे साथ नहीं हैं। उन्होंने कहा है कि गठबंधन पूरी मजबूती के साथ चुनावी मैदान में उतरेगा, इसकी शुरुआत की जा रही है। गांडे विधानसभा उपचुनाव से अभी हमारी उम्मीदवारी तय नहीं हुई है। उन्होंने कहा है कि पार्टी जो तय करेगी उस पर काम किया जाएगा। इधर मुख्यमंत्री चंपई सोरेन के साथ कल्पना सोरेन ने मुंबई के प्रसिद्ध सिद्धि विनायक मंदिर में पूजा अर्चना भी की है।
झामुमो ने ईसी पर साधा निशाना। झारखंड मुक्ति मोर्चा ने सोमवार को चुनाव आयोग को निशाने पर लिया है। महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने सवाल उठाया है कि पहले जब मोर्चा का प्रतिनिधिमंडल गांडे में उपचुनाव को लेकर आयोग के पास गया था तो चुनाव नहीं कराने को लेकर तर्क दिए जा रहे थे। अब चुनाव आयोग द्वारा उपचुनाव की घोषणा कर दी गई है और दलों को बैठक में बुलाया जा रहा है। भाजपा के नेता भी अपना ज्ञान बांट रहे थे। उन्होंने यह सवाल उठाया कि बाबूलाल मरांडी का अपना ज्ञान या तो खत्म हो गया है या फिर वे उछल कूद करने वाले नेताओं के सुझाव पर चल रहे हैं। वे भी गांडे उपचुनाव के खिलाफ खड़े हो गए थे। उन्होंने जानकारी होनी चाहिए कि जब तक देश में लोकसभा और राज्य में विधानसभा का गठन नहीं हो जाता, तब तक एक सदस्य का कार्यकाल होता है। धन्यवाद।